दोस्तों, kuwait का visa कैसे चेक किया जाता है आज के वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं। बहुत ऐसे लोगों के साथ में आज के डेट में धोखा हो रहा है kuwait के visa को लेकर के। लोगों को फेक वीजा लोग बना करके दे देते हैं और लोग चेक नहीं कर पाते हैं, और चेक भी करते हैं तो अधूरी नॉलेज रहता है, उनको पूरा तरीके से अच्छा से चेक करने का ढंग नहीं रहता है, जिसके वजह से उनके साथ में धोखा हो जाता है। अगर आपको भी kuwait का visa मिला हुआ है तो आप लोग अपना वीजा को ऑनलाइन जरूर चेक कर लीजिएगा। अगर चेक करना नहीं जानते होंगे तो आप लोग किसी दूसरे आदमी से चेक कराइएगा, तीसरे आदमी से चेक कराइएगा। अगर कहीं पर भी नहीं हो तो आप लोग हमारे पास अपना वीजा को भेज सकते हैं, हम आपका वीजा को चेक करके बता देंगे कि आपका जो वीजा मिला हुआ है वो वीजा ओरिजिनल है या फेक है, उसका कुछ फीस लगता है। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर आप लोग पहली दफा होंगे तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। याद रखिएगा, kuwait का visa हो या किसी भी देश का visa हो, किसी भी कंपनी का अगर ऑफर लेटर मिला हो तो उसको जरूर आपको चेक कराना है। उसके बाद से जाकर के उस पर विश्वास करना है। आंख बंद करके किसी भी आदमी पर विश्वास कर लेंगे तो आज के दिन में नौकरी के नाम पे लोगों के साथ में सबसे ज्यादा धोखा हो रहा है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज के वीडियो में आपको बताएंगे कैसे kuwait का visa को चेक किया जाता है।
दोस्तों ये kuwait का visa है और मैंने इस visa को ऑलरेडी चेक कर लिया है और ये visa 100% फेक है। कुछ इस तरीके का kuwait का visa आपको नज़र आता होगा। आपको सबसे पहले चेक करना है। ऑलमोस्ट सारे visa पे आपको आज के डेट में kuwait का QR code नज़र आता होगा, सही है। QR code को जब भी लोग स्कैन करते हैं वहाँ पे उनका डिटेल्स शो करता है, नाम, काम, कंपनी का नाम, सैलरी वगैरह। तो लोगों को लगता है कि visa हमारा ओरिजिनल है, लेकिन आपको जल्दी में आकर के विश्वास नहीं करना है। QR code को स्कैन तो करना ही है, लेकिन आपको इतना ज़रूर पता होना चाहिए कि आपको ये सोर्स कहाँ से मिल रहा है, यानी कि कौन से वेबसाइट पर रीडायरेक्ट कर रहा है, इतना आपको पता होना चाहिए। आपको ये visa नज़र आता होगा और इस visa को हम चेक किए हैं ऑलरेडी, वो visa फेक है और कैसे हमने चेक किया आपको हम बताएंगे, ठीक है। तो चलिए नीचे हम लोग जाते हैं। नीचे आपको सारे डिटेल्स दिखाई देगा। यहाँ पे रकम तसीरा नज़र आता होगा। रकम तसीरा का मतलब होता है visa नंबर। हम आपको एक वेबसाइट पर लेकर चलते हैं जहाँ पे अक्सर लोग जा कर के चेक करते हैं और यहाँ पे चेक करने के बाद उनको लगता है कि हमारा visa ओरिजिनल है। ये visa है, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे ई वीज़ा रेफरेंस नंबर और passport number डाल के भी आप चेक कर सकते हैं, जहाँ पे आपका पूरा डिटेल शो करेगा, नाम शो करेगा, आपका काम शो करेगा, सब चीज़ शो करेगा। लेकिन अगर आपको यहाँ पे शो नहीं कर रहा है तो आप लोग यहाँ पर जाएंगे। बहुत सारे लोग हैं कि जो आते हैं वीज़ा एप्लीकेशन स्टेटस पे, वीज़ा एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करते हैं और वीज़ा एप्लीकेशन नंबर डालते हैं, ये कैप्चा कोड को फिल करते हैं, ठीक है। तो वीज़ा एप्लीकेशन नंबर डाल दिया, कैप्चा टेक्स्ट को यहाँ पे फिल कर दिया और कैप्चा टेक्स्ट को फिल करने के बाद जैसे हम लोग सबमिट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे ऑप्शन आ जाते हैं अप्रूव्ड लिख करके, जिससे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं अप्रूव्ड लिखा है। तो अगर अप्रूव्ड लिखा है तो आपको विश्वास नहीं करना है। क्यों नहीं करना है मेरे भाई? अप्रूव्ड तो लिख दिया, अब तो विश्वास तो करना चाहिए। इसलिए नहीं करना चाहिए मेरे भाई मेरे हिसाब से, क्योंकि आपको यहाँ पे तो ना नाम शो कर रहा है, ना आपका फ़ोटो आ रहा है, ना आपका डिटेल्स आ रहा है, कुछ भी नहीं आ रहा है यहाँ पे। ना तो आपका passport number है, ना आपका नाम है, ना आपका डिटेल्स है, तो कैसे हम विश्वास कर सकेंगे।
हम नहीं कर सकते हैं इसको विश्वास, इसलिए कि यह किसी का भी नंबर हो सकता है, लेकिन आपको चेक करना है डायरेक्ट passport number से। जब आपका passport number से शो करेगा तो आपका ओरिजिनल हो सकता है, passport number से भी शो कर सकता है, आपको QR code से भी शो कर सकता है। लेकिन QR code को बहुत सारे लोगों को नहीं पता है कि QR code को कैसे स्कैन किया जाता है। वो लोग जब स्कैन करते हैं उनका डिटेल्स शो करता है, तो इतना आपको पता होना चाहिए कि जहाँ से डिटेल्स ओपन हुआ है उस सोर्स, वो वेबसाइट ओरिजिनल है या फेक बनाया गया है। ये सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं visa reference number, passport number दे के जैसे मैं ओके कर रहा हूँ तो डायरेक्ट यहाँ पे इनवैलिड बता रहा है, not valid, please try again बता रहा है, इस तरीके के, ठीक है। तो यहाँ पे ये वीज़ा तो 100% फेक निकला। और QR code को जो स्कैन करते हैं तो QR code को जब स्कैन किया जाता है तो आपको इतना ज़रूर पता होना चाहिए कि ये वेबसाइट कहाँ से लेकर खोल रहा है, यानी कि जहाँ से आपका डिटेल्स ओपन हुआ है वो कौन से वेबसाइट से ओपन हुआ है। अगर आपको इतना पता नहीं होगा तो आप फंस सकते हैं। हमसे चेक कराने के लिए आप लोग कंटेक्ट कर सकते हैं, कमेंट कीजिए कि मुझे चेक कराना है, मैं आपको एक व्हाट्सअप नंबर दूंगा, उस पर व्हाट्सअप करें। Thank you so much for watching my video.